बहुत समय पहले चीन में एक गरीब लड़का रहता था जिसका नाम Aladdin था। Aladdin अपनी माँ के साथ रहता था। एक दिन एक अमीर और प्रतिष्ठित दिखने वाला आदमी उनके घर आया और Aladdin की माँ से कहा, मैं अरब से एक व्यापारी हूँ और चाहता हूँ कि आपका बेटा मेरे साथ आए। मैं उसे अच्छा इनाम दूंगा। Aladdin की माँ तुरंत सहमत हो गई। उसे क्या पता था कि अमीर व्यापारी होने का नाटक करने वाला व्यक्ति वास्तव में एक जादूगर था। अगले दिन Aladdin अपना सामान पैक करके व्यापारी के साथ चला गया। कई घंटों की यात्रा के बाद व्यापारी रुका। Aladdin भी आश्चर्यचकित होकर रुक गया कि उन्हें ऐसी सुनसान जगह पर रुकना चाहिए। उसने चारों ओर देखा। मीलों तक कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। व्यापारी ने अपनी जेब से कुछ रंगीन पाउडर निकाला और जमीन में फेंक दिया। अगले ही पल पूरा स्थान धुएं से भर गया। जैसे ही धुआं साफ हुआ, Aladdin को जमीन में एक बड़ा सा छेद दिखाई दिया। यह एक गुफा थी। व्यापारी Aladdin की ओर मुड़ा और बोला, मैं चाहता हूं कि तुम इस गुफा के अंदर जाओ। वहां जितना सोना तुमने देखा होगा उससे कहीं अधिक होगा। जितना सोना चाहो ले लो। तुम्हें एक पुराना दीपक भी दिखाई देगा, कृपया उसे वापस ले आओ। मेरे लिए यहाँ यह अंगूठी ले लो, यह तुम्हारी मदद करेगी। Aladdin बहुत सशंकित था, लेकिन उसने जैसा कहा गया था वैसा ही करने का फैसला किया। वह पूरे समय यह सोचते हुए कि बिना मदद के बाहर निकलना मुश्किल होगा, खुद को गुफा में उतारा। Aladdin ने गुफा में प्रवेश किया और जैसा कि व्यापारी ने कहा था, उसने सोना, गहने, हीरे और अन्य कीमती सामान देखा। उसने अपनी जेबें भर लीं। जब यह हो गया तो उसने दीपक की खोज की। वह कोने में पड़ा हुआ था, धूल से भरा हुआ और गंदा। उसने उसे उठाया और गुफा के द्वार की ओर भागा और व्यापारी से चिल्लाया, मेरे पास तुम्हारा दीपक है, क्या तुम कृपया मुझे बाहर निकाल सकते हो? मुझे दीपक दो, व्यापारी ने कहा। Aladdin को निश्चय नहीं था कि यदि वह दीपक लौटा देगा तो उसे बाहर निकाला जाएगा। तो उसने कहा, पहले कृपया मुझे बाहर खींचो। Aladdin और जिन्न इससे व्यापारी नाराज हो गया। जोर से चीखते हुए उसने वही रंगीन पाउडर निकाला और गुफा के द्वार पर फेंक कर उसे एक विशाल शिला से बंद कर दिया। Aladdin उदास था। उसने सोचा, वह कोई अमीर व्यापारी नहीं था, वह निश्चित रूप से एक जादूगर था। मुझे आश्चर्य है कि यह दीपक उसके लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों था। वह सोच ही रहा था कि उसने दीपक रगड़ दिया। अचानक कमरे में एक अजीब सी धुंध भर गई और उस धुंध से एक अजनबी दिखने वाला आदमी बाहर आया। उसने कहा, हे स्वामी, मैं दीपक का जिन्न हूं। आपने मुझे बचा लिया। आपकी इच्छा क्या होगी? Aladdin डर गया, लेकिन कांपती आवाज में बोला, ता मुझे घर वापस ले चलो। और अगले ही पल Aladdin अपनी मां को गले लगाते हुए घर आया। उसने उसे जादूगर और दीपक के बारे में बताया। Aladdin ने फिर जिन्न को बुलाया। इस बार जब जिन्न प्रकट हुआ तो वह डरा नहीं। उसने कहा, जिन्न, मुझे महल चाहिए, पुरानी झोपड़ी नहीं। Aladdin और उसकी मां को फिर से आश्चर्य हुआ कि उनके सामने एक शानदार महल था। वक्त निकल गया। Aladdin ने सुल्तान की बेटी से शादी की और बहुत खुश था। ऐसा हुआ कि दुष्ट जादूगर को Aladdin के अच्छे भाग्य के बारे में पता चल गया। वह Aladdin के महल में पुराने दिए बदलकर नए दिए देने का बहाना करके आया। Aladdin की पत्नी राजकुमारों को Aladdin के लिए दीपक की कीमत का पता नहीं था और उसने जादूगर को इंतजार करने के लिए बुलाया। जैसे ही जादूगर ने दीपक देखा, उसने उसे राजकुमारी के हाथ से छीन लिया और रगड़ दिया। जिन्न प्रकट हुआ, आप मेरे स्वामी हैं और आपकी इच्छा ही मेरी आज्ञा है, उसने जादूगर से कहा। जादूगर ने आदेश दिया, Aladdin के महल को यहां से दूर विशाल रेगिस्तान में ले जाओ। जब Aladdin घर आया तो न तो महल था और न ही राजकुमारी। उसने अनुमान लगाया कि यह अवश्य ही कोई दुष्ट जादूगर है जो उससे बदला लेने आया है। सब कुछ खत्म नहीं हुआ था। Aladdin के पास एक अंगूठी थी जो जादूगर ने उसे दी थी। Aladdin ने वह अंगूठी निकाली, रगड़ी। एक और जिन्न प्रकट हो गया। Aladdin ने कहा, मुझे मेरी राजकुमारी के पास ले चलो। जल्द ही Aladdin अपनी राजकुमारी के साथ अरब में था। उसने अपना दीपक जादूगर के बगल वाली मेज पर पड़ा हुआ पाया। इससे पहले कि जादूगर प्रतिक्रिया कर पाता, Aladdin ने दीपक की ओर छलांग लगाई और उसे पकड़ लिया। दीपक हाथ में आते ही Aladdin ने उसे रगड़ दिया। जिन्न फिर प्रकट हुआ और बोला, मेरे मालिक Aladdin, आपकी दोबारा सेवा करना वास्तव में अच्छा है। आप क्या चाहते हैं? Aladdin ने कहा, मैं चाहता हूं कि आप इस जादूगर को दूसरी दुनिया में भेज दें ताकि वह कभी किसी को नुकसान न पहुंचाए। Aladdin की इच्छा पूरी की गई। दुष्ट जादूगर हमेशा के लिए गायब हो गया। जिन्न Aladdin राजकुमारों और महल को वापस छीन ले गया। वह जीवन भर Aladdin के साथ रहा।